नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel English wizard में। मेरा नाम है Aditya धनराज। दोस्तों, इस सेक्शन में हम लोग करेंगे वोकेबलरी का पार्ट जो कि रिलेटेड है गॉड्स और रिलीजन्स पर। हमारे एग्जाम्स में डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स एसएससी देते हो या बैंकिंग देते हो या एयरफोर्स या जो भी एग्ज़ाम्स आप देते हैं जिसमें इंग्लिश लैंग्वेज आती है, उसमें जो वोकेबलरी का पार्ट होता है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन या इवन कभी सिनोनिम्स, एंटोनिम्स या ईडियम्स एंड फ्रेजेस के रूप में भी ये शब्द पूछे जाते हैं और कई बार पैसेज में भी ये शब्द पूछे जाते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे शब्द हैं, शुरू शुरू में आपको ऐसे शब्द मिलेंगे जो कि शायद आपको आते होंगे, लेकिन वीडियो को अंत तक देखेंगे तो आपको सारी जानकारी अच्छे से मिलेगी। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे पहला शब्द जो दिया गया है स्क्रीन पर देख रहे हैं आपका, वो है आपका थीस्ट। देखो सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। आईएसटी जो सफिक्स होता है वो पर्सन के लिए होता है और जो आईएसएम सफिक्स होता है वो उसके स्टेट, उसकी मानसिक स्थिति के लिए होता है। तो जैसे थीस्ट का मतलब होता है a person who believes in God. लेकिन कई बार कन्फ्यूजन ये होता है एग्जाम में कि थीज्म वर्ड पूछा जाता है तो इसमें ये होना चाहिए a state in which a person believes in God. एक ऐसी अवस्था जिसमें एक पर्सन जो है वो भगवान पे विश्वास करता है। तो कभी कभार लोग कन्फ्यूज जाते हैं कि थीस्ट पे टिक करें या थीज्म पर टिक करें। अब ये चीज़ मैंने आपको बता दी, इसका ध्यान रखेंगे। उसके बाद में वही चीज़ होगी आपके अथीस्ट और अथीज्म में। अथीस्ट वो व्यक्ति होता है जो भगवान पे विश्वास नहीं करता और अथीज्म वो चीज़ है एक ऐसी अवस्था जिसमें कोई व्यक्ति भगवान पे विश्वास नहीं करता है। यहाँ तक तो आपको शब्द आते होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे के शब्द देखेंगे, दिया गया है आपका एग्नोस्टिक। तो एग्नोस्टिक जो शब्द दिया गया है वो होता है a person who does not believe in the existence of God. होता क्या है कि जब हम एग्जाम में पहुंचते हैं तो ये एक ही जैसे ऑप्शंस लगा करते हैं, लेकिन एग्नोस्टिक वो व्यक्ति है जो भगवान के होने पे संदेह करता है, उसको एग्नोस्टिक बोलते हैं, और जो मानता नहीं है वो अथीस्ट होता है। ऐसे और भी रिलेटेड जो है वर्ड्स हैं, जैसे कि आपका नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है वो है आपका अपोस्टेट। तो जो अपोस्टेट है, ए से स्टार्ट है, A P O S. Apostate का मतलब है एक ऐसा व्यक्ति जो अपनी रिलीजियस फेथ को अबेंडन कर चुका है, अबेंडन कर चुका है, उसको हम अपोस्टेट बोलते हैं। मतलब क्या है कि एक ऐसा व्यक्ति जो पहले भगवान पे विश्वास करता था लेकिन उसने बाद में विश्वास करना बंद कर दिया। उसका कोई कारण हो सकता है, शायद वो पहले भगवान की पूजा इसलिए करता हो कि उसने कोई भी ड्रीम्स देखा होगा कि नहीं भगवान ये मेरा पूरा कर दे, लेकिन वो नहीं पूरा हुआ, उसके बाद में उसने क्विट करना स्टार्ट कर दिया या भगवान पे विश्वास करना छोड़ दिया, तो अबेंडन कर देता है रिलीजियस फेथ को या गॉड की फेथ पर, तो उसको हम अपोस्टेट बोलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा शब्द दिया गया है वो है आपका पैगन। पैगन शब्द कई बार कंफ्यूज कर देगा अथीस्ट और पैगन में। जैसे अथीस्ट होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो भगवान पे विश्वास नहीं करता वो अथीस्ट होता है, लेकिन होता क्या कि लोग स्टेटमेंट जैसे ही पढ़ते तो आधा स्टेटमेंट पढ़ते, a person who does not believe, तो उन्हें लगता है आगे कुछ गॉड ही लिखा होगा।
ऐसा नहीं है। पैगन का मतलब है एक ऐसा व्यक्ति जो किसी रिलीजन पे विश्वास नहीं करता है, मतलब अधर्मी, विधर्मी कह सकते हैं, उसको पैगन बोलते हैं। बहुत अच्छा शब्द है। उसके बाद में जैसे सेकुलर एक शब्द होता है, आप जानते होंगे सेकुलर का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो सभी धर्मों का रिस्पेक्ट करता है, इन द सेंस मतलब सभी धर्मों को अच्छा मानता है, मतलब वो ठीक है अपने आप में अच्छे हैं लेकिन बुराई नहीं करता, मतलब रिस्पेक्ट करता है कि हाँ आपका धर्म भी अच्छा है, मेरा जो है वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, या रिस्पेक्ट इन द सेंस. तो यह कह सकते हैं कि वो मानता है, जहाँ पर भी जाता है वो उस चीज़ को, उनकी बिलीफ्स को मान लेता है कि हाँ चलो ठीक है ये चीज़ हो सकती है। लेकिन पैगन जो है उसी का अपोजिट शब्द है। तो बहुत अच्छे शब्द है। आगे की स्क्रीन पे देखते हैं कि क्या दिया गया है। नेक्स्ट, अभी हमारा नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है वो है मैटिन्स। तो मैटिन्स का मतलब क्या, जैसे कि कोई भी व्यक्ति जो है प्रेयर करता है, जैसे मॉर्निंग में हम लोग पूजा करते हैं, सुबह उठते हैं, नहाते हैं, तो मॉर्निंग की प्रेयर को हम मैटिन्स बोलते हैं। और अगर इवनिंग की प्रेयर होती है, जैसे इवनिंग में अगर हिंदू धर्म है तो वो शाम को जैसे आरती करता है, या इवन चर्च में हो सकता है, मस्जिद में हो सकता है। देखिए इसमें जो है किसी भी रिलीजन का कोई वो चीज़ जोर नहीं है, ये एक इंग्लिश के वर्ड्स हैं, तो आपको इंग्लिश के बेसिस पर देखना है। तो मैटिन्स का मतलब होता है morning prayer in a church. Church ऐसे इस वजह से लिख दिया गया है क्योंकि ये इंग्लिश के शब्द है, ये ज़रूरी नहीं है चर्च लिखा हो, ध्यान रखेंगे। उसके बाद में शब्द जो दिया गया है वो है वेस्पर। वेस्पर का मतलब है evening prayer, evening prayer in a church या किसी भी धर्म में जो इवनिंग प्रेयर की जाती है उसको वेस्पर बोलते हैं। नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है वो है आपका थियोलॉजी। थियो जो रूट होता है वो हमेशा धर्म या रिलीजन से संबंधित होगा, और लॉजी का मतलब यहाँ पर अध्ययन करने से है। तो अगर हम इसमें कहें कि स्टडी ऑफ रिलीजन्स या रिलीजन की जो अध्ययन, रिलीजन का जो हम अध्ययन करते हैं वो हम थियोलॉजी में करते हैं। अब ये थियो के बहुत सारे वर्ड दिए गए हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें जैसे नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है वो है थियोसॉफी। थियोसॉफी जैसे थियोसॉफिकल सुना होगा, थियोसॉफिकल सोसाइटी के बारे में, Study of gods and their generations. इसमें हम गॉड के जनरेशन्स की स्टडी करते हैं, जैसे कि कोई गॉड है उसके उनके बेटे का नाम क्या था, फिर उनके बेटे का नाम क्या था, इवन एक हायरार्की जैसा होता है ना गॉड का, उसका हम अध्ययन करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट शब्द मिलेगा आपको थियोक्रेसी। थियोक्रेसी मतलब क्रेसी मीन्स गवर्नमेंट, तो एक ऐसी गवर्नमेंट जिसमें रिलीजियस या रिलीजन बिलीफ्स के अकॉर्डिंग या रिलीजियस पीपल जो होते हैं, जैसे रोमन कैथोलिक चर्च या रोम की जो सरकार है, या रोमन कैथोलिक या कैथोलिक चर्चेस जैसे कि वेटिकन सिटी हो गया या इटली वगैरह में, जैसे एक्चुअली वेटिकन सिटी में जो सरकार है वो थियोक्रेसी, जैसे इंडिया में हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है, हम वोट डाल के सरकार बनाते। नेक्स्ट जो शब्द है आपका थियार्की है। थियार्की और थियोक्रेसी में थोड़ा सा फ़र्क है। थियार थियार्की जो है वो गवर्नमेंट बाय द gods है। गॉड्स इन द सेंस जैसे कि आप स्वर्ग में जाएंगे तो स्वर्ग में गॉड की सरकार है। यहाँ पर थियोक्रेसी में जो पृथ्वी पर लोग हैं या जो लोग पीपुल हैं वो गॉड के बिलीफ्स पर, गॉड के सिद्धांतों पर सरकार चलाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो थियार्की है ये गॉड की सरकार है। जैसे कि आप अगर हेवन में जाते हैं तो इंद्र भगवान की जो सरकार है, हिंदू धर्म में अगर देखें, ऐसा मानना है, किसी ने देखा नहीं है, तो वहाँ पर गॉड के द्वारा डायरेक्ट जब सरकार चलाई जाती है, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है, इसी इमेजिन चीज़ें हैं या होती हैं, वो आइडिया नहीं है। नेक्स्ट जो शब्द आपका दिया गया है वो है आपका थियोमेनिया। अब मेनिया का मतलब आप जानते हैं किसी भी चीज़ में पागलपन या किसी भी चीज़ में क्रेजीनेस। जब कोई व्यक्ति धर्म या गॉड को लेके बहुत ज़्यादा क्रेजी है या उसके बिना, जैसे a state of excessive believe in God, God में बहुत ज़्यादा एक्सेसिव बिलीव है उसका, तो उसको हम थियोमेनिया कह सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट वर्ड जो दिया गया थियोफोबिया, तो ये एक साधारण शब्द है। थियो का मतलब रिलीजन या गॉड से है, ये बिल्कुल आसान है। फोबिया मतलब होता है उससे दूर भागना, उससे डर। अब इसको कैसे डर लग सकता है? जैसे कोई व्यक्ति अगर वो अधर्मी है तो उसको गॉड से ही डर लगेगा। डर इन द सेंस हमेशा डरने से नहीं होता है, मतलब उसको उस चीज़ से भागना है, मतलब वो करना नहीं चाहता, इस तरह के सेंस में भी हम थियोफोबिया बोलते हैं। और नेक्स्ट जो शब्द दिया गया हमारा कॉन्ग्रीगेशन है, it's a very important word. Congregation का मतलब होता है असेंबली। एक ऐसे असेंबली जैसे हम लोग क्लास में इकट्ठे होते हैं लेक्चर सुनने के लिए, वैसे ही वो अगर कोई व्यक्ति हाइम रिलीजियस सॉन्ग सुनने के लिए या सूक्ति, श्लोक या उपदेश, प्रीचर या कथा, भागवत कुछ भी सुनने के लिए या रिलीजन से संबंधित कुछ भी चीज़ें अगर हम इकट्ठे होते हैं एक जगह पर रिलीजियस चीज़ों को सुनने के लिए, उनकी कहानियों को, स्टोरीज़ को, तो वो जो असेंबली ऑफ वर्शिपर्स, जो पूजा पाठ करने वाले लोगों का जो समूह होगा, उसको हम कॉन्ग्रीगेशन बोलते हैं। तो ये बहुत अच्छा आपके लिए वीडियो होगा। बहुत ही और भी बहुत, बहुत सारे वर्ड्स हैं, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अभी नेक्स्ट जो है हमारा दिया गया है कन्वेंटिकल, एक शब्द दिया गया है। कन्वेंटिकल बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है आपका। कन्वेंटिकल का मतलब होता है, जैसे कि कन्वेंट स्कूल सुने होंगे आपके, कन्वेंटिकल का मतलब होता है कि जब कोई भी धर्म अपने धर्म को बढ़ाने के लिए इलीगल या सीक्रेट मीटिंग करता है कि how to propagate our religion या अपने धर्म को कैसे बढ़ाया जाए, हालांकि ये जो मीटिंग होती है वो इलीगल मानी जाती है और ये सीक्रेट भी होती है क्योंकि ये गुपचुप की जा सकती है। तो कन्वेंटिकल कन्वेंट से याद रखेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है वो है क्रूसेड। क्रूसेड का मतलब होता है आ रिलीजियस वार। रिलीजियस वार मतलब धार्मिक युद्ध। और क्रूसेड शब्द को याद करने का बिल्कुल आसान तरीका, जैसे हिंदू धर्म में महाभारत का युद्ध जो हुआ वो बहुत बड़ा युद्ध था, कुरुक्षेत्र में हुआ था। तो कुरुक्षेत्र में जो वो क्रू जो वर्ड है उसी से याद हो जाएगा आपको ये कुरुक्षेत्र या क्रूसेड। क्रूसेड मतलब रिलीजियस वार। उसके बाद में नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है कार्नेज दिया गया है। कार्नेज का मतलब होता है कि जैसे रिलीजियस वॉर में जब जब लोगों की मृत्यु हो जाती है, मतलब जो भी है, तो उनके नंबर्स को हम बोलते हैं the number of killed people in a religious war.
या इन अ क्रूसेड। धार्मिक युद्ध में मारे जाने वाले लोगों की संख्या जो है वो कार्नेज कहलाती है। उसके बाद में नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है इपिस्टल है। इपिस्टल का मतलब है a religious letter, a religious communication. एक ऐसा लेटर जिसमें धार्मिक संदेश दिया जाता है उसको हम इपिस्टल बोलते हैं। बहुत ही अच्छा शब्द है। ये सारे वर्ड्स वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, इवन कई और भी डिफरेंट फॉर्म्स में पूछे जाते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स में भी आ सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है आपका अबोल्यूशन है। अबोल्यूशन का मतलब होता है कि जब हम रिचुअल वॉशिंग करते हैं बॉडी की, जैसे पवित्र करते हैं अपनी बॉडी को, जैसे पूजा पाठ करने से पहले नहाते हैं, गंगा जल छिड़कते हैं, या बैप्टिज्म कर सकते हैं ईसाइयों में, या किसी भी तरह का होली वाटर से हम अब उस चीज़ को अबोल्यूशन करते हैं, तो उसको अबोल्यूशन या रिचुअल वॉशिंग कहते हैं बॉडी की। उसके बाद में आइडोल्ट्री एक शब्द मिलेगा। आइडोल्ट्री का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो मूर्ति पूजा करता है। इवन हम आजकल की दुनिया में सभी लोग मूर्ति पूजा करते हैं, भगवान किसी को नहीं दिखता। हम इमेज में पूजा करते हैं या स्टेचू में पूजा करते हैं या किसी स्टोन मतलब पत्थर की मूर्ति हो सकती है, उस चीज़ को हम आइडोलिटी बोल, आइडोल्ट्री बोलते हैं। अगर लेकिन इसके बाद जो शब्द जो दूसरा दिया गया है नेक्स्ट आइकोनोक्लास्ट, एक ऐसा शब्द होता है, इसी का अपोजिट है, जो व्यक्ति पुरानी बिलीफ्स को नहीं मानता या आइडोल्ट्री मूर्ति पूजा या इमेजेस की पूजा को नहीं मानता, उन्हें ऐसा लगता है कि ये बकवास है, ये इन सब में क्या रखा है, लेकिन ये बिलीफ्स के ऊपर होता है। तो आइकोनोक्लास्ट आइडोल्ट्री का अपोजिट होता है। उसके बाद में नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है वो है कन्वेंट। कन्वेंट का मतलब एक ऐसा प्लेस जो नन्स, नन्स मतलब स-, जो साध्वी होती हैं, मतलब जो महिलाएं साधु होती हैं, मॉन्क्स का जो फीमेल होता है वो नन्स होता है, जो उनके रहने की जगह को हम बोलते हैं कन्वेंट। और उसके बाद में एक वर्ड मिलेगा नेक्स्ट आपको मोनेस्ट्री। मोनेस्ट्री भी जैसे कि मठ होता है जहाँ पर साधु लोग रहते हैं, आ प्लेस वेयर मॉन्क्स या सेंट्स मतलब संत लोग जहाँ रहते हैं उसको मोनेस्ट्री बोलते हैं। फ़र्क थोड़ा सा कन्वेंट और मोनेस्ट्री में अंतर होता है कि कन्वेंट सिर्फ फीमेल के लिए होता है एक्चुअली अगर सही मायने में देखें तो, और मोनेस्ट्री जो है वो मॉन्क्स या सेंट्स के लिए होता है। तो ये बहुत बेहतरीन शब्द है। अभी आगे हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट। अभी आगे का जो शब्द है देखते हैं क्या दिया गया, सेनागॉग। ये कई बार हमारे एग्जाम में पूछा गया। सेनागॉग बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है। ये एक ऐसा पूजा का मंदिर या एक ऐसा पूजा का स्थल है जो, अ, अ, ज्यूस के लिए होता है। ज्यूस मतलब, अ, यहूदी जो धर्म के लोग होते हैं उनके लिए। जैसे हिंदू का मंदिर टेम्पल होता है, चर्च होता है ईसाइयों का, उसी तरह की यहूदी धर्म का जो पूजा का स्थल होता है वो सेनागॉग होता है। नेक्स्ट जो शब्द है आपका पिलग्रिम दिया गया है। पिलग्रिम का मतलब आप जानते हैं कि एक ऐसा व्यक्ति जो सेक्रेड प्लेस पर विजिट करता है या ट्रेवल करता है, तीर्थ यात्री जिसको बोलते हैं, तीर्थ यात्रा पे जाने वाला व्यक्ति जो है पिलग्रिम होता है या वो पिलग्रिमेज के लिए जाता है, उसको पिलग्रिम बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। किसी भी एग्जाम्स में अगर रिलीजियस या गॉड से संबंधित चीज़ें पूछी जाएंगी तो it's a very important for you.
उसके बाद में रेनेगेड एक शब्द मिलेगा। रेनेगेड का मतलब होता है कि जब कोई व्यक्ति अपनी रिलीजियस बिलीव्स या रिलीजन्स को त्याग देता, मतलब चेंज, सॉरी चेंज कर देता है। मतलब आप हिंदू धर्म के हैं, मुस्लिम धर्म अपना लिया, या ये कई बार ऐसा होता है ज़बरदस्ती होता है या कुछ आ, मतलब <clears throat> बेनिफिट्स हो सकते हैं, एक तरह का फेलोशिप हो सकता है। जब कोई व्यक्ति अपना धर्म चेंज कर देता है, धर्म परिवर्तन कर देता है, उस धर्म परिवर्तन को रेनेगेड बोलते हैं। नेक्स्ट जो शब्द है आपका वो है स्पिरिचुअलिस्ट। तो स्पिरिचुअलिस्ट का मतलब है कि जो अध्यात्म में विश्वास करता है, जैसे कि एक रिलीजियस आदमी होता है। रिलीजियस आदमी ऑर्थोडॉक्स हो सकता है, वो कट्टर हो सकता है, लेकिन स्पिरिचुअल आदमी वो होता है जो अपने अंतरात्मा से चीज़ों को समझता है कि क्या सही है क्या गलत है। मतलब योगा जैसे करता है, कोई मेडिटेशन करता है, या वो मूर्ति पूजा एक्चुअली नहीं करता, तो उसको हम स्पिरिचुअलिस्ट बोलते हैं। स्पिरिचुअल मतलब जो अंतरात्मा की शांति के लिए कोई चीज़ काम करता है। नेक्स्ट जो शब्द है आपका दिया गया है जीलट। तो जीलट जो शब्द है वो है आपका एक ऐसा व्यक्ति जो अपने धर्म को इतना ज़्यादा मानता है कि वो अपने धर्म को चेंज नहीं कर सकता और वो कंप्रोमाइज़ भी नहीं कर सकता। अगर वो चाहे उसको कोई पैसे दे, उसको मार दे, उसको मारने का डर भी, मरने का डर भी नहीं है कि आप मुझे गोली मार दो लेकिन मैं अपना धर्म आप चेंज नहीं कर सकता। एक ऐसा कट्टर मतलब व्यक्ति जो धर्म को इतना ज़्यादा चाहता है अपने कि वो किसी भी हालत में अपने धर्म को बदल नहीं सक सकता। इस वजह से स्टेटमेंट दिया गया, a person who shows great and uncompromising enthusiasm for religion, उसको जीलट बोलते हैं। नेक्स्ट जो शब्द है आपका फैनेटिक दिया गया। फैनेटिक या थियोमैनियाक बोलते हैं। फैनेटिक एक जो शब्द आप फ़ैन सुनते होंगे कि मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, वो फ़ैन का पूरा रूप होता है फैनेटिक एक्चुअली। तो एक ऐसा व्यक्ति जो किसी भी एक्सेसिव इंथुसियास्टिक होता है किसी गॉड या रिलीजन्स में, जैसे कि थियोमैनिया टाइप, तो थियोमैनियाक बोल दें या उसको हम फैनेटिक बोल दें, एक ही बात है। उसके बाद में नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है वो है बायगॉट। बायगॉट का मतलब है one who has very narrow religious views. एक ऐसा व्यक्ति जो धर्म के नाम पर उसको आता जाता कुछ नहीं है, लेकिन ऐसा लगता है कि वो धर्म के बारे में बहुत कुछ जानता है। व्यूज उसके बहुत नैरो हैं, लेकिन वो सिर्फ दिखावा करता है कि नहीं मैं रिलीजियस व्यक्ति हूँ। एक्चुअली उसको सही मायने में रिलीजियस के बारे में नहीं पता होता है, लेकिन वो सिर्फ दिखावा करता है। तो ऐसा व्यक्ति बायगॉट होता है। और उसके बाद में नेक्स्ट जो शब्द है वो आपका ब्लास्फेमी या हेयर से बोलते हैं। हेयर से या ब्लास्फेमी का मतलब होता है कि जब किसी भी व्यक्ति, जब कोई भी व्यक्ति जो है रिलीजन्स या गॉड की इंसल्ट करता है या ऐसे डिसरिस्पेक्ट, जो इरेवरेंट डिसरिस्पेक्ट मतलब प्रकट करता है या दिखाने की कोशिश करता है, तो उसको हम ब्लास्फेमस या हेयर से बोलते हैं। जैसे इंसल्ट करना, कोई भगवान की इमेज को बिगाड़ देना, कॉस्ट्यूम पहना देना, उनकी मूछें बना देना, या इवन मतलब उनको डिफेस कर देना, चेहरों को बिगाड़ देना, या बहुत कई बार तो लोग बहुत वाहियात चीज़ें करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं ब्लास्फेमी या हेयर से।
नेक्स्ट जो शब्द है आपका सैक्रिलेज। सैक्रिलेज ब्लास्फेमी जैसा नहीं है। देखिए इसमें व्यक्ति जो है किसी भी चीज़ को पूजा पाठ तो करता है, होली या सेक्रेड चीज़ों को, लेकिन रिस्पेक्ट नहीं देता है। यहाँ पर रिस्पेक्ट इन द सेंस जैसे कि आपको पूजा पाठ करनी है तो आपको नहा के पूजा करनी चाहिए, ऐसा कुछ, तो वो सैक्रिलेज का मतलब यहाँ पर डिस रिस्पेक्ट होता है। लेकिन ऊपर जो वाला शब्द है जो ब्लास्फेमी है या हेयर से, उसमें तो इंसल्ट ही कर देता है पूरी तरीके से। तो ये जो रिलीजन या गॉड से संबंधित जो शब्द हैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सो गॉड एंड रिलीजन से संबंधित ये मेरे पास कुछ वर्ड्स थे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके एग्जाम्स के लिए। आई होप ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आपको चीज़ों को दोबारा भी रिवाइज कर सकते हैं, इस वीडियो को दोबारा भी आप देख सकते हैं। वीडियो सुनने और देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपके एग्जाम्स के लिए बेस्ट ऑफ लक।